कल हमने एक heart transplant किया है जो चौंतीस साल की थर्टी फोर इयर्स की फीमेल पेशेंट जिनको डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी था, पोस्टपार्टम डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी, जिनको प्रेगनेंसी के बाद ये हार्ट किसी किसी महिलाओं में कमज़ोर हो जाता है। और उनका 10 साल पहले उनका डिलीवरी हुआ था, बेटा हुआ था, उसके बाद उनका हार्ट धीरे धीरे कमज़ोर होता गया और अभी इस स्थिति में आ गया था कि उनका 10 से 15 परसेंट ही खाली हार्ट का फंक्शन था। और उसके चलते उनका ओवरऑल जो लाइफस्टाइल था, काम करने की जो क्षमता थी, बहुत ही कम हो गई थी और आखिरी तीन चार महीने में तो कंडीशन बहुत ही ख़राब हो गई थी। दो तीन बार तो उनको हॉस्पिटल में भी एडमिट करना पड़ा था। इसलिए अपने पास और कोई चारा नहीं था, एक ही आसरा था और वो था हार्ट ट्रांसप्लांटेशन। रिसेंटली नोटो ने गाइडलाइंस भी जारी की है, उसके बेस पे आप heart transplant कर सकते हो विथ फुल प्रिकॉशंस। तो वो एक रिस्क लेके, और क्योंकि पेशेंट की कंडीशन दिनों दिन ख़राब होती जाती थी तो अपने पास और कोई चारा नहीं था, तो इसलिए हमने ये रिस्क लेके और पूरे प्रिकॉशंस के साथ, प्रोटोकॉल के साथ, जो गाइडलाइंस एस्टेब्लिश की हुई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और नोटो ने, उसके बेस पे हमने ये ट्रांसप्लांट किया। और टोटल टाइम जो था पूरा प्रोसीजर का, सर्जरी के साथ का, तो तीन घंटे पैंतीस मिनट में ये पूरी प्रोसीजर ख़त्म कर दी गई।
कोई भी हम ऐसे दर्दी का जिसका heart transplant करते हैं, हम उसको इम्यूनोसप्रेसेंट्स देते हैं कि जिसके वजह से जो नया हार्ट डाला है उसमें रिजेक्शन ना आए। तो इम्यूनोसप्रेसेंट्स बॉडी की जो इम्यूनिटी है उसको कम कर देता है, तो उससे इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और ये स्पेशली जब ये कोविड का एरा है कि सब जब सब कम्युनिटी में इतना स्प्रेड हुआ है कोविड, तब ये रिस्क और बढ़ जाता है। तो इसके लिए हमने काफ़ी प्रिकॉशंस लिए हैं, जैसे कि पूरे हॉस्पिटल का जो स्टाफ, डॉक्टर्स जो भी उसके टच में आने वाले डोनर के और रेसिपिएंट्स के, उन सबके हमने कोविड टेस्ट किए। वो नेगेटिव आने के बाद ही हमने उनको उसके उससे एक्सपोज किया है। दूसरा चीज़, जो भी उनको चीज़ आती है, जैसे दवाई आती है या तो खाना आता है, तो जो बर्तन है सबको हम स्टरीलाइज स्प्रे से पहले साफ़ करते हैं, उसके बाद ही वो पेशेंट के कांटेक्ट में आता है।
दस साल से ये प्रॉब्लम है। डिलीवरी के टाइम से उसको ब्लीडिंग ज़्यादा हो गया था और उसमें उसका हार्ट पंपिंग कम हुआ था। पंद्रह परसेंट के बाद डॉक्टर ने बोला कि पंद्रह परसेंट आपका काम कर रहा है हार्ट, तो कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो हम लोग ने एस जी हाईवे पे का cims hospital का हमको बोला कि आप वहाँ पे जाके धीरेन शाह डॉक्टर को मिलिए। तो हम लोग यहाँ पर आए, डॉक्टर से बात की, उन्होंने बोला, हम लोग ने पेसमेकर का ऑफ़र भी दिया तो बोले पेसमेकर इसमें नहीं होगा, heart transplant बेस्ट वो है। और फिर हमने यहाँ पे तीन चार महीने से आए, यहाँ पे डॉक्टर ने दो बार हम लोग एडमिट भी हुए उसके लिए और दो बार हमारा हुआ, लेकिन तीसरी बार में हमारा एकदम सक्सेस हो गया एकदम। हमारे लिए तो एक भगवान है, एक वो है, एक डॉक्टर धीरेन शाह हैं, दोनों मिलके एकदम मेरे पास कोई शब्द नहीं है उसके लिए।
मैं बहुत खुश हूँ। मैं पहले मैं बहुत टेंशन में था क्योंकि मेरे को इस सब का पता नहीं था कि इतना होता है। फिर मेरे को अभी डॉक्टर ने भी बोला कि अभी सब कुछ ठीक है, तो मेरे को ऐसा ही फील हो रहा है कि यूँ अच्छा लग रहा है यूँ कि चलो एक वो। और मैं वो सामने वाली फैमिली को भी तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ और उनको ऐसा ही बोलता हूँ कि आपका जो भी हुआ, आपकी बेटी ही है ये, समझ लो, बेटा नहीं तो कुछ बात नहीं, आपकी बेटी ही है, समझना, यही समझना बस। ऑर्गन डोनेट के लिए समाज को मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप अपना शरीर का कोई भी हो, ऑर्गन हो, कुछ भी हो, आप दान करो, उसमें आपके हिसाब से दूसरे को नई जीवन मिल सकता है और उसका बहुत बड़ा पुण्य भी मिलता है आपको।